Acting pricey might cost you a row. And the latest example is Imran Khan. Sources की माने तो little Mr. Perfectionist Imran Khan को किया गया था approach to play the main lead in the remake of a French film Priceless. Imran Khan को या idea काफी पसंद आया. उन्होंने film के लिए लगभग हां कह दिया था. लेकिन knowing the kind of junior he is, Imran insisted की वो फैसला ये film देखने के बाद ही लेंगे. Imran ने जब ये film देखी तो उन्हें लगा कि पिक्चर तो women-centric है. इसमें female lead का किरदार काफी बड़ा और important है. नहाजा Imran ने सोचा कि इस film के रोल में थोड़ा फेर बदल किया जाए. उन्होंने ये suggestion makers को भी दिया. Apparently Imran told them कि उनके रोल को बढ़ा दिया जाए और उसे उतनी ही mileage मिले जितनी की heroine को मिल रही है. Imran के अंदर जागे इस perfectionist आमिर की आवाज makers ने सुनी तो सही मगर एक कान से सुनकर दूसरे से निकाल दी. उन्हें जबरदस्ती हीरो के रोल को बढ़ाने में कोई interest नहीं था ना वो फिल्म के plot के साथ किसी तरह की छेड़ खानी करना चाते थे. नतीज़ा ये हुआ कि Imran खान इस project से आउट हो चुगे है. ये वही फिल्म है जिसके राइट्स काट्रीना के पास होने की खबर आई थी. जहां तक सबाल है लीडिंग हिरोईन का, वो भी अभी तक फाइनलाइज नहीं हुई है. खेर इमरान के इंसिड़न को देखते हुए, ये तो कहना पड़ेगा ही, कि acting pricey can make you lose price less. Bureau Report, Zoom, Mumbai. Hi, this is Omar Qureshi. Follow the Zoom TV channel on Dailymotion and get fresh news of Bollywood Entertainment 24 by 7.